श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 3 अप्रैल को बुधवार की नवमी तिथि का बहुत ही प्यारा सा दिन है और अगर आपको अपनी मनोकामना बहुत ज़्यादा जल्दी पूरी करनी है तो ये वीडियो आपके लिए है। बस कुछ नहीं करना है, 7 चावल और पीला चंदन लेना है। छोटा सा उपाय करिएगा बेलपत्र के साथ और आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी ज़रूर होंगी, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में गुरु जी के अच्छे स्वास्थ्य के लिए, हम सबको पता है इस टाइम पे गुरु जी को चोट लग चुकी है जिसकी वजह से कथा वो नहीं कह पा रहे हैं, तो उनके अच्छे स्वास्थ्य के लिए एक बार नीचे कमेंट सेक्शन में महादेव का कोई भी नाम लिख करके उनके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते हैं। उसके बाद वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सुनिएगा, ठीक है। देखो स्क्रीन पे आपके दिख रहा होगा पीला चंदन। आपके घर में जो भी पीला चंदन आसानी से मिल जाए वो पीला चंदन लेंगे, ठीक है। उस पीले चंदन को छोटी सी कटोरी में डाल करके हल्का सा पानी डाल के गाढ़ा सा पेस्ट बनाना, ठीक है। बहुत सारे लोग पानी की मात्रा ज़्यादा करते हैं तो पानी पानी सा चंदन बन जाता है, वो आपका काम नहीं करेगा, इसलिए गाढ़ा सा पेस्ट बनाना। साथ ही साथ एक बेलपत्र लेनी है, बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी, ठीक है। बेलपत्र को लेने के बाद में चावल के 7 दाने लेने होंगे, जो कहीं से टूटे ना हो, खंडित ना हो, बिल्कुल खड़े खड़े चावल के दाने हों, है ना। अब यहीं पे तरीका सारा सुनिएगा, आपको करना क्या है। देखो आपको पता है, एक मिनट यहाँ पे मैं समझा दूं आपको। जैसे आपको ये पता है कि बेलपत्र पे हर एक पार्ट का अपना अलग महत्व है, हर एक जगह के अपने अलग देवी देवता विराजमान होते हैं। ये जो डंडी आपके बीच में आपको दिख रही है ना, जहाँ पे मैंने ब्लू कलर से पेंट किया है, इसी पूरी की पूरी डंडी पे जो आपके पास में पीला चंदन है, उस पीले चंदन को अच्छे तरीके से लगाएंगे, ठीक है। जितने अच्छे से लगा सकते हो पीले चंदन को यहाँ पे डंडी के बीचों बीच में लगाना। लगाने के बाद में जो आपके पास में चावल के 7 दाने हैं ना, इसीलिए मैंने कहा था गाढ़ा सा पेस्ट बनाना, ताकि जब 7 चावल के दाने आप इस पे रखोगे तो आसानी से ये इसके ऊपर चिपक जाएंगे, ठीक है ना। चिपका दिया। फिर आप इस बेलपत्र को उठाना और उठाने के बाद में एक तांबे का लोटा लेना, उसमें जल भरेंगे और पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। यहीं पे सारी चीज़ों को सुनने की कोशिश करिएगा, जो चीज़ मैं बताने आपको जा रहा हूँ। फेस हमेशा रखेंगे कौन सी दिशा, उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। जो आपके पास में एक लोटा जल है, सबसे पहले वो भोले शंकर के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ध्यान करते हुए, जप करते हुए समर्पित करेंगे। जल को समर्पित करने के बाद में जो आपके पास में बेलपत्र है, जिस पर आपने पीला चंदन लगा रखा है और उस पर 7 चावल के दाने चिपका रखे हैं, उसको आपको महादेव का एक नाम बोलना होता है जो बहुत ही फेमस नाम है, और वो नाम है कुंदकेश्वर महादेव। कौन से महादेव? कुंदकेश्वर महादेव के नाम से उस बेलपत्र को समर्पित करना। जो आपके विशेष हों, जो आपकी इच्छाएं हों, बहुत दिनों से अधूरी है, जिसके लिए आप परेशान हो, उसकी कामना कह देना। यकीन मानिए लाइफ में कभी आपकी कोई टेंशन नहीं हो सकती, हमेशा आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी ज़रूर हो जाएंगी, ठीक है।
करिएगा ज़रूर। यहाँ पे हम लोगों ने पहले उपाय की बात कर ली है, आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये जो दूसरा उपाय होगा वो होगा, आपके घर में अगर बरसों पुरानी बीमारियाँ हैं और वो बीमारी आपकी ठीक नहीं हो रही है, बहुत डॉक्टर को दिखा लिया, बहुत इलाज करा लिया, बहुत कुछ हर जगह चले गए, फिर भी नहीं फ़ायदा हुआ, तो आप इस उपाय को करेंगे, ठीक है। देखो स्क्रीन पे आपके दिख रहा होगा हल्दी, आपको लेना होगा हल्दी की एक गांठ। यहाँ पे पिसी हल्दी की ज़रूरत नहीं है, हल्दी की एक गांठ लेंगे, ठीक है। एक तांबे का लोटा लेंगे, उस तांबे के लोटे में जल भरना। आपके घर में कोई भी पवित्र नदी का जल हो, माँ गंगा हो, माँ यमुना हो, माँ शिप्रा हो, माँ गोदावरी, किसी भी पवित्र नदी का जल हो, वो आप इस कलश के अंदर 2 से 4 बूंद डालेंगे, ठीक है। डालने के बाद में आपके को जो मैंने हल्दी की ये गांठ दिखाई खड़ी वाली, वो डाल देना। साथ ही साथ आपके घर में अगर इत्र हो, नहीं है तो 5 से 10 रुपए में इत्र मिल जाएगा, 1 से 2 बूंद इत्र की डाल देंगे। फिर आप इस कलश को, पूरे के पूरे कलश को उठाएंगे, पीपल पेड़ के नीचे जाएंगे। सुबह करना है सुबह कर लो, शाम को करना है शाम को करो। और पीपल पेड़ की जड़ पे पहुंचते ही आपको उसको समर्पित करना है। पीपल पेड़ की जड़ में यहाँ पे महादेव का एक नाम लेना है और वो नाम होगा पिपलेश्वर महादेव। कौन से महादेव? पिपलेश्वर महादेव के नाम से पूरा का पूरा जल आपको वहाँ पे समर्पित करना है। साथ ही साथ आपको वहाँ पे उस इंसान का नाम और गोत्र भी बोलना है जो इंसान बरसों से बीमार है, उसकी बीमारी ठीक नहीं हो पा रही है। अब यहीं पे जो बताऊंगा उस बात को सुनेंगे। अगर यह उपाय सुबह 10 बजे से पहले कर रहे हो तो पीपल पेड़ की 7 परिक्रमा करेंगे। कितनी परिक्रमा? 7 परिक्रमा। लेकिन अगर इस उपाय को आप दो सुबह 10 बजे के बाद कर रहे हो तो पीपल पेड़ की परिक्रमा भूल कर भी मत करना, वरना दोष बहुत ज़्यादा लगेगा, ठीक है ना, समझे आप। चलो, तो यहाँ पे हम लोगों ने दो उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ, जो कि आपको करना होगा लाल फूल से। ये उपाय मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, बस आप इस दिन आपको सिर्फ याद दिला रहा हूँ, रिवाइंड करा रहा हूँ, ताकि आप इस उपाय को कर पाओ। लेकिन क्या है, कैसे करना होगा, उससे पहले जल्दी से करेंगे वीडियो को लाइक। जितने भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से चैनल पे आ गए हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है ना। देखो यहाँ पे आपके सामने लाल फूल है, आपको इसी तरीके से 7 लाल फूल लेने होंगे। ये वाला लाल फूल का इस टाइम पे जो मौसम है ना वो चल रहा है, इसीलिए इस उपाय को बता रहा हूँ। आसानी से मिल जाए आपको, सिर्फ 7 लाल फूल लेंगे, ठीक है। इन लाल फूलों में हल्का हल्का धागा बांध बांध करके इसकी माला बना लेंगे। कितने? 7 फूलों की माला बनाओगे और इस माला को आप अपने हृदय, आप अपने सीने से टच करा करके आपकी जो भी मनोकामना हो, जो भी विशेष हो, बरसों से अधूरी है, वो कामना आपकी पूरी नहीं हो पा रही है, उस कामना का स्मरण करते हुए आपके घर में या फिर बजरंग बली के मंदिर में चले जाना, चाहे अपने घर पे ही अपनी कामना कहते हुए उन सात फूलों की माला को आपको बजरंग बली के गले में समर्पित कर देना है, पहना देना है। जो भी व्यक्ति मंगलवार की अष्टमी पे ये लाल फूल की माला सात माला अपने हृदय से लगा करके अपनी मनोकामना कह के और बजरंग बली के गले में समर्पित कर देता है, उसकी बरसों पुरानी जो भी मनोकामनाएं होती हैं, जो भी विशेष होती हैं, जो अधूरी हुई होती हैं, वो सारी कामना पूरी ज़रूर होती है। ठीक है, एक चीज़ का और ध्यान रखेंगे, मंगलवार का दिन है, यह उपाय आप कर रहे हैं बजरंग बली के सामने, तो माला पहनाने से पहले एक घी का दिया गोल बत्ती का बालाजी के नाम का ज़रूर जलाएंगे, तभी आप इस उपाय को करिएगा। ठीक है, और माला पहनाने के बाद में कम से कम एक पाठ हनुमान चालीसा का वहाँ पर खड़े होकर के बैठ के जैसे आपको सुविधा होती है कह देना, बजरंग बली आपकी इच्छा तो पूरी करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ आपकी फैमिली, आपके परिवार की भी रक्षा ज़रूर करेंगे। ठीक है ना, तीन उपाय की हमने बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग सबसे छोटे और बहुत ज़्यादा आसान से उपाय की, जो कि है चौथा उपाय। यहाँ पे एक 10 सेकंड में आपको मैं एक चीज़ अपनी तरफ से बताना चाहता हूँ कि आप कभी भी लाइफ में किसी भी चीज़ को लेके परेशान मत हुआ करो। क्यों? क्योंकि जितना आपके पास है उतना कईयों के पास नहीं है। पता नहीं कितने लोग परेशान हैं, उतना आपके पास है, और आप परेशान हैं किसी और चीज़ को लेकर के। इसीलिए जो लाइफ में भगवान ने आपको दे रखा है ना, जो दे दिया है, उसी में संतुष्ट रहें, उसी में खुश रहें, उसी में अपना जीवन यापन करें। किसी को देख के जलिए नहीं, उनसे सीखने की कोशिश करें और उनके जैसा बनने की कोशिश करें, लेकिन जलना बंद कर दीजिए। ठीक है ना। चलो अब बात करते हैं चौथे उपाय की। बहुत छोटा सा है, आसान सा है। एक तांबे का लोटा लेंगे, उसमें जल भरेंगे। अब इस उपाय को सबसे पहले बता दूं कि फ़ायदे क्या होंगे। इस उपाय के फ़ायदे होते हैं कष्ट को ख़त्म करने के लिए। किसको? कष्ट को ख़त्म करने के लिए। तो इसमें जल भरेंगे और इसी जल के अंदर दो पीला चावल भरेंगे। अब पीला चावल मिलेगा, चावल तो सफ़ेद होता है, तो इस चावल को आपके घर में पीला चंदन होगा उससे आप पीला कर लेंगे, ठीक है ना। पीला चावल हो जाएगा और इसी के अंदर डाल देंगे। डालने के बाद में आपको लेके चले जाना है किसी भी भोले शंकर के शिवलिंग के पास में। सबसे पहले दर्शन होंगे आपको नंदी बाबा की। ये जो उठा पैर आपको दिख रहा है, आधा जल नंदेश्वर महादेव के नाम से इसी के ऊपर समर्पित करेंगे। जो उठा पैर होगा, चाहे लेफ्ट वाला या राइट वाला, समर्पित कर देना। समर्पित करने के बाद में आपको बाकी का आधा बचा हुआ जल एक बेलपत्र के साथ में पहुंचना होगा महादेव के शिवलिंग के पास में। यहीं पे क्रम समझेंगे, तरीका समझेंगे। जो एक बेलपत्र होगी वो माता अशोक सुंदरी के स्थान पे जीवन की जो भी प्रॉब्लम होगी, जो भी कष्ट होंगी, उस कष्ट का ध्यान करते हुए, स्मरण करते हुए समर्पित करेंगे। जो आधा जल आपके कलश में है वो आधा जल आपको समर्पित कर देना होगा माता अशोक सुंदरी के स्थान पे।
जल की धार टूटनी नहीं चाहिए और ऐसे का ऐसा ही समर्पित करेंगे भोले शंकर के शिवलिंग के ऊपर। यकीन मानिए, अगर इस मंगलवार की अष्टमी पे इस उपाय को आपने पूरी विधि विधान के साथ, नियम के साथ में शाम के टाइम पे प्रदोष काल में कर लिया तो जीवन में कभी आपकी घर में कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी समस्याएं नहीं आएंगी। इसलिए आप सभी लोगों को इस उपाय को ज़रूर करना चाहिए, ठीक है, करिएगा ज़रूर। बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही छोटा सा ये उपाय था, है ना। कोशिश की मैंने आप सभी लोगों को बहुत ही अच्छा प्यार से समझाने की। अगर आप लोगों में से किसी को भी मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, मैसेज बातें करनी है, तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, जिसके लिए आपको सर्च करना होगा the natural planet 108। वहाँ पे हम लोग बहुत सारी बातें करेंगे। बाकी यहाँ पे अगर आप मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कुछ पूछना है, नहीं समझ में आया, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें। और हाँ, आप सभी लोगों को वीडियो लाइक ज़रूर करना चाहिए। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।